एक कहानी, एक ऐसे व्यक्ति की कहानी जो न केवल भारतीय उद्योग की दिशा को बदलने वाली है, बल्कि हर इंसान के लिए प्रेरणा का स्रोत भी है। जी हाँ, वो कहकर गए कि दुनिया में इंसान सिर्फ एक मोबाइल के रिचार्ज जैसा है जो अपनी वैलिडिटी के बाद ख़त्म हो जाएगा। हर किसी की वैलिडिटी है। अगर आप भाग्यशाली रहे तो कम से कम पचास साल तो जिएंगे। इन पचास सालों में सिर्फ पच्चीस सप्ताहांत होते हैं। क्या तब भी सिर्फ काम ही काम करने की ज़रूरत है? जीवन को इतना भी कठिन नहीं बनाना चाहिए कि खुशियाँ हमसे दूर रहें। और ये बातें कहकर आज वो हमसे खुद ही दूर हो गए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम भूमिका है। Desh Rojana पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। बात कर रहे हैं रतन टाटा जी की। बेहद दरिया दिल इंसान, टाटा ग्रुप के चेयरमैन रतन टाटा जी का जन्म 28 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतीस को मुंबई में हुआ। वो एक प्रतिष्ठित परिवार से थे, लेकिन उनके जीवन का सफ़र हमेशा आसान नहीं रहा। उनके माता-पिता का तलाक और उनके परवरिश के दौरान उनके दादा jrd tata का प्रभाव उनके जीवन के महत्वपूर्ण पहलुओं में से एक था। बचपन में ही बात की जाए तो रतन ने सीखा कि मेहनत और अनुशासन कितने ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। उन्होंने अपनी पढ़ाई की शुरुआत मुंबई के सिडनम कॉलेज से की और फिर अमेरिका में आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर की पढ़ाई की। रतन टाटा की यात्रा केवल शिक्षा तक सीमित नहीं थी। उन्होंने अपने दादा के कारोबार में काम करना भी शुरू किया। ये वो समय था जब उन्हों-, उन्होंने सीखा कि एक सफल व्यवसायी बनने के लिए केवल वित्तीय ज्ञान नहीं बल्कि मानवीय मूल्यों की भी आवश्यकता होती है। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब रतन टाटा ने टाटा ग्रुप के चेयरमैन का पद संभाला, तब उन्होंने कंपनी को नई दिशा देने का कार्य शुरू किया। उनका दृष्टिकोण था नवाचार और सामाजिक जिम्मेदारी। टाटा ने कभी विवाह नहीं किया। आ, क्यों नहीं? आ, हालांकि उनको चार बार प्यार भी हुआ और प्यार की इन चार कहानियों में सबसे ज़्यादा सीरियस लव स्टोरी टाटा की अमेरिका में रहने से जुड़ी है। उनके अनुसार अमेरिका में हुए प्यार के बाद वो शादी करने वाले थे। इस बीच वो भारत लौट आए और इस, आ, भारत आना ही था, उन्हें भी भारत आना था, लेकिन उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन के बीच चल रहे युद्ध के कारण वो भारत नहीं आ पाई और कुछ साल बाद अमेरिका में ही उन्होंने दूसरी शादी कर ली, किसी और से शादी कर ली। तो वो अपनी लव लाइफ के बारे में ज़्यादा बात करना भी पसंद नहीं करते और उनको कोई संतान भी नहीं थी। और दो हज़ार ग्यारह में रतन टाटा ने कहा था कि मैं चार बार विवाह के निकट पहुंचा, किंतु प्रत्येक बार भय या किसी अन्य कारणवश मैं पीछे हट गया। बात अगर उनके शौक की की जाए तो वो बुक लवर हैं, उन्हें लोगों की सक्सेस स्टोरी पढ़नी बहुत ज़्यादा पसंद है। वो कहते थे कि रिटायरमेंट के बाद अब वो अपने इस शौक को समय दे पा रहे हैं।
उन्होंने टाटा समूह में कई महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। टाटा नैनो, जिसे उन्होंने एक सस्ती कार के रूप में प्रस्तुत किया, एक ऐसा उदाहरण है जिसने लोगों के लिए कार खरीदने का सपना साकार किया। उनके नेतृत्व में टाटा ग्रुप ने कई अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों का अधिग्रहण भी किया, जिसमें जैगुआर, लैंड रोवर और टीसीएस शामिल हैं। ये साबित करता है कि रतन टाटा की दृष्टि केवल भारत तक सीमित नहीं थी, बल्कि उन्होंने वैश्विक स्तर पर टाटा का नाम रोशन किया। लेकिन रतन टाटा की कहानी सिर्फ व्यावसायिक सफलता तक ही सीमित नहीं है, वो एक मानवीय दृष्टिकोण के लिए भी जाने जाते थे। उन्होंने हमेशा समाज के प्रति अपनी जिम्मेदारी को समझा है और कई सामाजिक योजनाओं में निवेश किया, चाहे वो शिक्षा हो, स्वास्थ्य की सेवाएं हों या महिलाओं का सशक्तिकरण हो। रतन टाटा ने हर क्षेत्र में अपनी छाप छोड़ी है। उनका मानना था कि एक व्यवसाय केवल लाभ कमाने के लिए नहीं है, बल्कि समाज को समर्पित होना चाहिए। अब जब हम उनकी जीवन यात्रा की बात कर ही रहे हैं, तो हमें ये भी समझना चाहिए कि उन्होंने अपनी सेवानिवृत्ति के बाद भी अपनी जिम्मेदारियों को नहीं छोड़ा। उन्होंने कई सारे स्टार्टअप्स को प्रोत्साहित किया और युवा उद्यमियों के लिए मार्गदर्शक बने। आज रतन टाटा जी की कहानी प्रेरणा का स्रोत बन चुकी है। उनके आदर्शों और दृष्टिकोण ने न केवल उद्योग को बदल दिया, बल्कि समाज को भी एक नई दिशा दी। भारत के 40वें गणतंत्र दिवस समारोह पर 26 जनवरी 2000 रतन टाटा जी को तीसरे नागरिक अलंकरण पद्म भूषण से सम्मानित भी किया गया। इसके अलावा उन्हें बाद में पद्म विभूषण 2008, जर्मनी का आदेश 2014, सर्वश्रेष्ठ सीईओ 2012 और फिक्की लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2012 प्राप्त हुआ। तो दोस्तों, रतन टाटा जी की कहानी हमें बहुत कुछ सिखा के जाती है और ये सिखा के जाती है कि सफलता का असली माप केवल आर्थिक लाभ नहीं, बल्कि समाज के प्रति हमारा योगदान है। हमें उनके आदर्शों को अपनाना चाहिए और अपने समाज के लिए कुछ करने की प्रेरणा लेनी चाहिए। भारतीय उद्योग के चमकते सितारे रतन टाटा जी का निधन कल रात बुधवार रात 10 बजे ब्रीच कैंडी अस्पताल में हो गया। 28 दिसंबर को जन्मे रतन टाटा जमशेदजी टाटा के परपोते। उन्होंने अपने जीवन में न केवल टाटा समूह को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाया था, बल्कि पूरे देश की व्यापारिक परिदृश्य को भी बदला था। उनके अंतिम यात्रा के लिए नरीमन पॉइंट के एनसीपीए लॉन में श्रद्धांजलि अर्पित की गई, जहां प्रधानमंत्री मोदी, साथ ही उनके अनुयायी और प्रशंसक भावभीनी श्रद्धांजलि दे रहे थे। वर्ली के पारसी शमशान भूमि में उनका आज अंतिम संस्कार किया जाने वाला है। रतन टाटा की दृष्टि, उनकी दूरदर्शिता और सामाजिक जिम्मेदारी ने उन्हें एक विशिष्ट पहचान दिलाई। उनके निधन से आज देश भर में शोक की लहर दौड़ गई है और उनका योगदान सदैव याद रखा जाएगा। कुल मिला के एक ऐसी शख्सियत सिर्फ एक जो कि सिर्फ एक बिजनेसमैन नहीं थे, एक नेक, एक सादगी भरे, एक दरिया दिली से भरे महान इंसान, लोगों के लिए उनकी प्रेरणा और उनके आदर्श थे जो अपने छोटे कर्मचारियों को भी अपना परिवार मानते थे। सरकारी संगठन और एनिमल शेल्टर को दान करते थे। किसी भी वक्त महामारी में पैदा की स्थिति में या फिर अन्य किसी स्थिति में हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार रहते थे। ऐसी महान शख्सियत को Desh Rojana की ओर से भावभीनी श्रद्धांजलि। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए Desh Rojana, बेबाक सच।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।